देखिए, श्री राम और लक्ष्मण अपने गुरु विश्वामित्र के साथ जनकपुरी जा रहे होते हैं। मिथिला पहुँचने के बाद उनको एक आश्रम दिखाई देता है, बड़े सुंदर रमणीय आश्रम दिखाई देता है। तो श्री राम जी पूछते हैं गुरुवर अपने विश्वामित्र गुरु से कि गुरुवर, ये आश्रम इतना खाली खाली क्यों है? कोई मुनि ऋषि यहाँ पर दिखाई क्यों नहीं दे रहा है? ये आश्रम किसका है इस प्रकार से? तो विश्वामित्र उनको एक कहानी सुनाते हैं कि इस आश्रम में पूर्व समय पर, प्राचीन समय पर गौतम ऋषि अपनी पत्नी अहिल्या के साथ रहते थे। एक बार इंद्र वेश बदलकर गौतम ऋषि का आश्रम आ गए। उस समय पर जो गौतम ऋषि थे वो आश्रम से बाहर गए हुए थे, समेधा आदि लेने के लिए, लकड़ियां आदि, यज्ञ आदि करने के लिए। तो इंद्र वहां पर आते हैं वेश बदलकर और अहिल्या से कहते हैं मुझे आपके साथ संभोग करना है। अहिल्या प्रसन्नतापूर्वक स्वीकार कर लेती है और दोनों संभोग करते हैं, अनैतिक संबंध बनाते हैं। फिर अहिल्या कहती है आप अब यहाँ से चले जाइए, अन्यथा मेरे पति आएंगे और दोनों को श्राप दे देंगे। जब इंद्र वहां से जाना चाहता है तो वहां पर गौतम ऋषि आ जाते हैं, उनको देख लेते हैं, तो इंद्र को भी श्राप दे देते हैं, उनके अंडकोश निकल जाएं, गिर जाए, ये सब ऐसा फैंटेसी कहानी। और उसके बाद फिर अपनी पत्नी को भी श्राप देते हैं। अब यहाँ पर याद रखिए, जो रामायण सबके घरों में मिलती है, मैं वो रामायण से आपको श्लोक दे रहा हूँ। ये गीता प्रेस की रामायण है। इसमें आप बालकांड रामायण में अड़तालीसवां सर्ग, उसका तीस, इकतीस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, ये चार श्लोक आप पढ़ेंगे तो यहाँ पर गौतम ऋषि अपनी पत्नी को, अहिल्या को श्राप देता है। और इसमें क्या कहता है चारों श्लोकों में? वर्ष सहस्त्राणी, कई सहस्त्र वर्षों तक, कई हजार वर्षों तक अहिल्या तुम इस आश्रम में राख में रहो, यहाँ पर तुम तप करो और पानी पर रहो, हवा पर रहो, कुछ खाओ पियोगे नहीं, उपवास करती रहो। और हजारों वर्ष के बाद यहाँ पर श्री राम आएंगे, अयोध्या में दशरथ के पुत्र, तो वो श्री राम आपका उद्धार करेंगे। और जब श्री राम यहाँ पर आए तो उनका अच्छे से आदर सत्कार करना, तुम्हारा लोभ लालच और ये सारी चीज़ें उस समय पर चली जाएंगी। ये यहाँ पर वाल्मीकि रामायण के चार श्लोकों का अर्थ है। ये श्राप अपनी पत्नी को गौतम ऋषि ने दिया था। ठीक है जी, ये समझ में आ गया। अब बाबा जो तुलसीदास थे, उन्होंने बिल्कुल इसके ठीक विपरीत इस घटना को लिखा हुआ है। यहां पर कोई पत्थर की बात नहीं आई कि गौतम ऋषि ने अपनी पत्नी को पत्थर बना दिया, शिला, कि तुम यहाँ पर पत्थर बन जाओ और यहाँ पर पत्थर के रूप में इस आश्रम में रहो। श्री राम आएंगे और वो तुम्हारे ऊपर पैर रखेंगे और तुम दोबारा से स्त्री बन जाओगी। ये सारी की सारी कहानी यहाँ कहीं भी नहीं है और आज हिंदू समाज इसी कहानी को मानता है। तो पहले हिंदू समाज का जो प्रश्न है पत्थर वाला, उसको मैं हल कर रहा हूं, फिर विधर्मियों के ऊपर आएंगे कि दुराचार व्यभिचार कितना हुआ, हुआ या नहीं हुआ, उस रात क्या हुआ, जो विधर्मी प्रश्न खड़ा करते उस पर बाद में आएंगे। पहले पत्थर वाली पर आता हूं मैं।
कि क्या पत्थर बन गई थी अहिल्या और फिर श्री राम ने पैर लगाया उस पर और दोबारा से स्त्री बनी वो। ये जो कहानी वाल्मीकि रामायण में, किसी भी वाल्मीकि रामायण में, मैं मानता हूँ गीता प्रेस गोरखपुर की जो वाल्मीकि रामायण है, इसमें इतनी मिलावट है कि आप छानते छानते बूढ़े हो जाएंगे, आपको समझ में नहीं आएंगी। उसके बाद भी यहाँ पर पत्थर की कोई कहानी नहीं है। तो ये कहानी कहाँ से आई? ये आई बाबा तुलसीदास की तुलसी रामायण से। एक रामायण है, आज से 500 साढ़े पाँच सौ वर्ष पूर्व लिखी गई थी, वहां से एक कहानी आई। बाबा तुलसीदास ने बना दिया कि ऋषि गौतम ने अपनी पत्नी को पत्थर बना दिया और कहा कि श्री राम आएंगे और इस पत्थर पर तुम्हारे पे पैर रखेंगे और तुम स्त्री का रूप धारण कर लोगे, दोबारा तुम्हारा उद्धार हो जाएगा। ये कहानी बाबा तुलसीदास की लिखी हुई है। बाबा तुलसीदास ने ये कहानी क्यों लिखी जी, कभी सोचा है? यही तो सोचने की चीजें हैं, यही तो ज्ञान अर्जन करने की चीजें हैं। फालतू में हम यूट्यूब पर इधर उधर समय व्यर्थ करते हैं, उससे लाभ नहीं होता कुछ, उससे दिमाग का विस्तार नहीं होता, सोचने की क्षमता नहीं बढ़ती हमारी। ये सोचने की क्षमता बढ़ेगी यहाँ पर। क्यों लिखा? क्योंकि बाबा तुलसीदास के समय पर स्त्रियों के जो अधिकार थे वो छीन लिए गए थे पंडित पुजारियों ने। जो हमारे श्रेष्ठ ब्राह्मणों के ग्रंथ थे ना, उन ग्रंथों में बड़े स्तर पर मिलावट वहां पर की गई थी। स्त्रियों के अधिकार इतने छीन लिए कि उनको पढ़ने का अधिकार नहीं, उनको कहीं गुरुकुल आदि में स्कूल में जाने का कोई अधिकार नहीं, उन पर इतने दबाव लगा दिए, स्त्री प्रथा शुरू कर दी, बाल विवाह शुरू कर दी, उनको मारना पीटना शुरू कर दिया। तो तुलसीदास ने केवल ये मिलावट नहीं की है, पूरी रामायण मिलावटों से भर दी उसने, अपनी एक नई रामायण लिख दी। ये होता क्यों है दोस्तों? एक कहानी सुनाता हूं आपको वर्तमान की। देखिए, एक नई नवेली दुल्हन होती है, उसकी शादी हुई है और अपने पति के घर अभी नई नई गई है। तो उत्तर भारत में घूंघट प्रथा है, आप सभी जानते हैं। घूंघट किया हुआ था। सासू माँ ने कहा बेटा पानी देना, और सासू माँ के पास आसपास की गांव में ऐसा होता है ना, कुछ औरतें आ जाती हैं, गप्पे शप्पे लड़ाती हैं। तो कुछ औरतें आई हुई थी वहां पर, तो पानी लेकर आई बहू, उसका पैर फिसल गया बेचारी का। अब घूंघट था, दिखाई नहीं दिया, पैर फिसल गया, कुछ गिरा होगा वहां पर, दूध दाध जो भी कुछ है, घरों में ऐसा होता है। पैर फिसलने के बाद पानी जो है, थोड़ा सा पानी सासू माँ के ऊपर गिर गया। सासू माँ ने तो कुछ कहा नहीं, ये अच्छी बात है उनकी, लेकिन आसपास जो महिलाएं बैठी थी ना, वो जब बाहर गई ना इधर उधर, तो दूसरी महिलाओं के सामने जानते हो क्या प्रचार किया कि अरे उनके घर में जो बहू आई है ना नई नवेली, वो तो अपनी सासू माँ के चेहरे पर पानी फेंक के मारती गिलास से। अब जो वो महिलाएं थी उन्होंने ये सुना तो दूसरी महिलाओं को उन्होंने क्या ट्रांसफर किया, उन्होंने ये ट्रांसफर किया कि अरे उनके घर में एक नई नवेली दुल्हन जो आई है ना, वो बाल्टी से पानी भरती है और सासू माँ के ऊपर उड़ेल देती है।
तो ये दुष्प्रचार होता है। ऐसा ही हुआ। नई नई जितनी ग्रंथ लिखे गए, नई नई रामायणें लिखी गई, उसमें अपनी अपनी तरफ से सबने जोड़ तोड़ करा, घटनाओं को बढ़ा चढ़ा कर लिखा, श्लोक और दोहे इतने लिख दिए कि लोगों को समझ में नहीं आ रहा हुआ क्या था क्या नहीं हुआ था। सारे विरोधाभास एक दूसरे के वहां पर मिलती हैं। इससे आप समझ सकते हैं कि बाबा तुलसीदास की रामायण जो आज प्रचलित है उसमें कितनी सत्यता है। दरअसल उस समय पर जो महिलाओं की दशा थी ना, वो बहुत खराब थी। उसी समय पर बाबा तुलसीदास और आदि ने जितने यदि थे, क्या क्या श्लोक लिखे जानते हो ना? ढोल गंवार पशु शूद्र नारी, ये सब ताड़न के अधिकारी। नारी ताड़न के अधिकारी, ये हमारी संस्कृति है। अरे जिस सनातन धर्म में नारी को पूजनीय कहा गया हो, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता यत्र तास्तु ना पूज्यन्ते सर्वा तत्र फला क्रिया, ये हमारे धर्म की मान्यता है। मुस्लिमों में जो महिलाओं की ऐसी तैसी की गई है वो हमारे यहाँ कभी नहीं होती थी। मुस्लिमों से देखा देखी हमारे यहाँ ये परंपराएं आई थी। जिस घर में नारी की पूजा होती है उस घर में देवता निवास करती है, हमारी शिक्षा है। स्त्रियां पंथा दे, स्त्रियों को पहले रास्ता दो, लेडीज फर्स्ट की परंपरा किसकी देन है? हमारी then है। और यहाँ पर अहिल्या माता को पत्थर बना दिया बाबा तुलसीदास ने, और श्री राम जी पैर लगाएंगे उस पर। अरे हमारे धर्म में मातृशक्ति को पैर लगाना बहुत बड़ा पाप है। श्री राम जी ये पाप करेंगे? ये बाबा तुलसीदास की रामायणों के हाल बता रहा हूं आपको। ये पूरी घटना जो है ना, नाटक आपने देखे हैं, पहले हिंदुओं का ये प्रश्न मैंने हल किया है पत्थर वाला। अब पूरी घटना को मैं क्रम से श्लोक के आधार पर भी बताने जा रहा हूं। तो ये सारी घटना इस प्रकार से हमारे यहाँ कभी नहीं था, ठीक है। यहाँ पर ना वो शिला बनी, ना वो पत्थर बनी, और ना श्री राम जी ने उस पर पैर लगाया।